Hello friends, Madhumitar little kitchen में वेलकम. मैं हूं मधुमिता। आज मैं शेयर कर रही हूँ गेहूं के आटे से बना हुआ बहुत बढ़िया सा क्रिस्पी और टेस्टी मठरी का रेसिपी। अभी दिवाली आ रही है, दिवाली में हम लोग स्वीट्स, मठरी, नमकीन तो बनाते हैं। मैंने ऑलरेडी नमकीन और मिठाई का रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। आज मैं बना के दिखाऊंगी मठरी का रेसिपी। खाने में बहुत ही टेस्टी होगा, स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से इतना बढ़िया सा टेस्टी मठरी आप लोग आसानी से घर में बना सकते हैं इस दिवाली में। टाइम भी ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनेगा खाने में। ऑयल भी ज़्यादा नहीं पिएगा और खाने में इतना टेस्टी होगा कि आप चाय के साथ भी खा सकते हैं और नॉर्मली ऐसे ही खा सकते हैं। स्टोर करके भी रख सकते हैं ये वाला मठरी को दो महीने तक। चलिए ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये मठरी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने देखिए यहाँ पे एक कप सूजी लिया। ये थोड़ा सा मोटा है तो इसीलिए मैंने इसको मिक्सर पॉट में डाल के थोड़ा सा पीस लेती हूँ। अगर बारीक वाला सूजी यूज करेंगे तो पीसने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मोटा है तो इसीलिए इसको थोड़ा सा पीस लेती हूँ। बहुत ही बारीक नहीं करना, लेकिन थोड़ा सा पीस लेना है। तो देखिए मैंने इस तरीके का सूजी को पीस लिया। एक कप सूजी लिया था, अभी मैंने इस बारीक किया सूजी को डाल देती हूँ एक बर्तन में। एक ही साथ में मैंने इसमें मिला रही हूँ तो एक कप गेहूं के आटा, मतलब एक कप सूजी एक कप गेहूं के आटा। बहुत ही क्रिस्पी भी बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। एक ही साथ में मैंने डाल दी कुछ मसाला, जैसे थोड़ा सा ये डाल रही हूँ कसूरी मेथी। एक ही साथ में डाल देते हैं थोड़ी सी अजवाइन, डाल देंगे थोड़ी सी धनिया जीरा पाउडर एक साथ में, और डालती हूँ मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर, डालेंगे आधा चम्मच जैसा मिर्ची पाउडर। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा तेल डाल दिया और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अच्छी तरह से इस मसाला को मिलाएंगे, लेकिन उससे पहले डाल देते इसका मोयन जो मेन मेजरमेंट है। तो देखिए मैंने एक कप देसी घी यूज किया और डालेंगे एक ही साथ में तीन चम्मच ऑयल। आप चाहे तो चार चम्मच ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा घी, मतलब एक चम्मच घी डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा और बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो मैंने एक चम्मच घी यानी एक टेबलस्पून जैसा घी और तीन टेबलस्पून जैसा ऑयल डाली हो। अच्छी तरह इसको मिला लेते हैं। ये देखिए परफेक्ट इसमें मोयन आ गया, मतलब ये बाइंडिंग होगा तो ये मठरी भी टेस्टी भी बनेगा, क्रिस्पी भी बनेगा। तो इसीलिए आप चाहे तो ऑयल या घी कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा घी डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बढ़िया सा डो लगा लेते हैं। कोशिश कीजिए ये वाला जो डो बनेगा थोड़ा सा टाइट डो बनाना है। सॉफ्ट डो बनाएंगे तो क्रिस्पी भी नहीं बनता है और लाटने के टाइम भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के टाइट वाला डो बनाना है, ताकि जो मठरी क्रिस्पी भी बनेगा और आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके का मैंने डो नीड कर लिया, ज़्यादा नरम बिल्कुल ही नहीं है। ऊपर से मैंने और थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ, बहुत ही क्रिस्पी मठरी बनेगा। तो ऊपर से थोड़ा सा ऑयल ज़रूर डालना। अगर परफेक्ट मेजरमेंट यानी परफेक्ट क्वांटिटी का ऑयल यानी मोयन डालेंगे तो इस मठरी में ये टेस्टी भी बनता है, क्रिस्पी भी बनता है, थोड़ा सा भी कड़क नहीं होगा। अब मैंने इस डो को ढक के कम से कम दस मिनट तक रख देती हूँ, ताकि बहुत बढ़िया से सेट हो जाएगी कि सूजी इसके अंदर डाला हुआ है तो इसीलिए दस मिनट ढक के ज़रूर रखना। दस मिनट के बाद और भी थोड़ा सा इसको नीट कर लेती हूँ।
अब इसमें से छोटा छोटा पेड़ा जैसा लिए बना लेती हूँ और रोटी जैसा लाट लेंगे। बनाने में बहुत इजी है, बहुत आसानी से बना सकते हैं, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके का ज़्यादा बड़ा नहीं है, मीडियम साइज़ का मैंने पेड़ा बना लिया। अब चाकली के ऊपर रख के इसको पतला वाला रोटी लाट लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं है, मैं थिकनेस दिखाती हूँ। थोड़ा सा मैदा, ऑयल कुछ भी लगाने का ज़रूरत नहीं है, आसानी से लाट सकते हैं। अगर ज़रूरत पड़ेगा तो लाटने के टाइम थोड़ा सा आटा डाल सकते हैं। तो मैं दिखाती हूँ इसका थिकनेस। देखिए थोड़ा सा भी चिपका नहीं, बहुत आसानी से ये मैंने रोटी लाट लिया। उठा के दिखाती हूँ। तो देखिए थोड़ा सा मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं है इस तरीका का। आप चलिए इस रोटी को थोड़ा सा स्लाइसेस में काट लेते हो। तो देखिए मैंने इस तरीके का जो कटर होता है इसी की हेल्प में काट रही हूँ ताकि साइड में थोड़ा सा डिजाइन आ जाएगा। आप चाहे तो नाइफ की हेल्प से ऐसा फिर पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से भी काट सकते हैं। जितना साइज करना है उसी हिसाब से काटिए। मैंने मीडियम साइज़ का काट रही हूँ। आप चाहे तो इस मठरी को गोल शेप में भी काट सकते हैं, कोई कुकीज़ कटर की हेल्प से इसको डिजाइन डाल सकते हैं। मैंने इस तरीके से रेक्टेंगल शेप में काट रही हूँ। तो देखिए मैंने दिखाती हूँ इस तरीके का होना है, बहुत आसानी से बना सकते हैं। अभी इस मठरी को ऐसा ही फ्राई करेंगे तो ये फूल जाएगा और क्रिस्पी नहीं बनेगा, तो इसीलिए मैंने फोक की हेल्प से इसी तरीक़ा से छेद लगा लेती हूँ। अगर छेद नहीं लगाएँगे तो मठरी क्रिस्पी भी नहीं बनेगा, ऊपर से फूला फूला पूरी जैसा बन जाएगा। तो देखिए मैंने उठा के दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके का बनाने हैं। इसी तरीके से मैंने थोड़ा सा बना लेती हूँ। चलिए आप फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर जो है मीडियम गर्म होना है, ज़्यादा गर्म बिल्कुल ही नहीं करना है। तो देखिए मैं दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, मतलब हल्का गर्म है ऑयल। तो इस तरीक़ा से मठरी को फ्राई करेंगे तो फ्राई भी होगा अच्छे से और क्रिस्पी भी बनेगा, इसका कलर भी बढ़िया सा आएगा। ऑयल का क्वांटिटी मैंने ज़्यादा नहीं लिया तो इसीलिए एक साथ में ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं, थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। बहुत कम समय में ये वाला मठरी फ्राई कर सकते हो और आसानी से बना भी सकते हैं।
एक बैच मठरी फ्राई करने के लिए एक से डेढ़ मिनट टाइम लगेगा, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन गैस का हीट मीडियम रख के मैंने पूरा मठरी को फ्राई किया। तो एक तरफ होने के बाद दूसरी तरफ पलटा रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी भी बनेगा, परफेक्ट इसमें टेस्ट भी आएगा। तो देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो गया, कलर भी बढ़िया सा मस्त है। अभी मैंने इसको निकाल ली तो दूसरा बैच भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। ये वाला जो मठरी है ज़्यादा ऑयल भी नहीं होता और दो महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। इस मठरी के अंदर मैंने जो मसाला डाली है उसमें भी बहुत बढ़िया सा परफेक्ट टेस्ट आएगा। तो इसी तरीके से आप लोग भी इस दिवाली में एक बार ज़रूर बना सकते हैं गेहूँ के आटा से बना हुआ बहुत बढ़िया सा ये मठरी। चलिए देखिए मैंने इस मठरी का आवाज़ भी सुनाती हूँ, कितना परफेक्ट क्रिस्पी बनी है।
तो देखिए आवाज़ सुन के तो अंदाज़ा लग गया ना कितना क्रिस्पी बनी है। अभी चलिए मैंने तोड़ के भी दिखाती हूँ अंदर का टेक्सचर कितना परफेक्ट और कितना क्रिस्पी भी है। कलर भी देखिए कितना बढ़िया सा मस्त है, मतलब दोनों तरफ अच्छे तरह से पक गया। तो देखिए सो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।